जय झूलेलाल। अॼु वरी असां गॾु थिया आहियूं। हीउ आयोजन असांजे भाउ ज्ञानचंद लालवाणीअ Akhand Sindhu Sansar वीचार मंच ऐं N C P S L जे संयुक्त तत्वाधान में उनजो विषय आहे सिंधी भाषा जो सिंधी पत्रिकाउनि ऐं अख़बारुनि जो उन जे विकास में योगदान। उन तारतम्य में मूंखे भाउ गोवर्धन शर्मा घायल जेके तमामु जूना ऐं ॼाणू असांजा अदीब आहिनि जेके महाराष्ट्र मंझां पूने जे शहर जा आहिनि ऐं उन्हनि जो पेपर पढ़ण जो मूंखे ज़िमो ॾिनो अथऊं। माँ सभिनी आयलनि अदीबनि अख़बार नवीसनि भाउरनि भेनरनि जो तहे दिलि सां हृदय सां स्वागत थो कयां। स्वागत स्वागत स्वागत। भाउरो अॼु जो हुनजो विषय आहे सिंधी भाषा जे विकास में सिंधी अख़बारुनि रिसालनि जो योगदान। भाइरो हिकु शाइर लिखियो आहे सत्कर्म ते हले जा इंसाफ़ खे न कुचले सा ज़िंदगी खपे थी सा ज़िंदगी खपे थी। ॿियनि ॿोलियुनि जीअं सिंधी भाषा में रोज़ानी हफ़्तेवार ॿी हफ़्ती माहवार तिमाही ऐं माई चमक तमक पत्रिकाऊं शायूं थींदियूं शाया थींदियूं आहिनि। सन उणिवीह सौ सठि में खां पत्रकारिता जे क्षेत्र में फ्रीलांस राइटर तौरु सरगर्म रहंदे केतिरा ई खिटा मिठा आज़मूदा मिलिया अथमि। धार्मिक सामाजिक साहित्यिक राजनीतिक बौद्धिक विषयनि सां निभाईंदे केतिरा ई पत्रकार शाह लतीफ़ जी चवणी ततीअ थधीअ काह कान्हे वेल वेहण जी। खे बख़ूबी अमल में आणनि था। हिते उहा ॻाल्हि बि चवणु वाजिब थो सम्झां त के साईं जा सांवरिया पत्रकार पत्रकारिता खे आमदनीअ जो ज़रियो बणाए रोज़ी रोटीअ जा जोड़े वेठा आहिनि साईं शल सभिनी खे सुमत ॾिए। मौजूदा दौर ते नामियारनि पत्रकारनि में कुझु नाला आहिनि। सदा हयात दादा हीरानंद करमचंद मान सिंह चूहड़मल तीर्थ सभाणी ए जे उत्तम बलदेव गाजरा हरी मोटवाणी सिंधी ठाकुर चावला दादा होंदराज दुखायल दीपक कोॾवाणी साहिब क्रांति कृपलाणी जी जगत आगवाणी वग़ैरह जिन लगन आत्मविश्वास अविरचाई उमंग उन अभ्यास निष्ठाई नम्रता ऐं निडरता सां पत्रकारिता जे क्षेत्र में पंहिंजी अमूल्य छाप छॾी आहे।
हा, के हयात पत्रकार बि आहिनि जिन खे शुमारिणु ग़लति न थींदो, से आहिनि श्रीमती शोभा लालचंदाणी, श्री ज्ञान लालचंद लालवाणी, श्री लक्ष्मी खिलाणी, श्री नंद छुगाणी ऐं श्री वरियाणी ऐं आहूजा भाउर वग़ैरह। मूंखे कमु ॾिनो वियो आहे त पूने जे सिंधी अख़बारुनि में ऐं रिसालनि बाबति जंहिं पाठकनि लाइ मवाद पेश कयो करियाँ। पूनो पुण्य नगरी संत दादल शाह दादा टी एल वासवाणी नूरीअ जी रहनुमाईअ में वधियो वीझियो आहे ऐं पूज्य दादा जशन वासवाणीअ जे मार्गदर्शन में सिंधी ॿोली, साहित्य, कला, संस्कृति, रिसर्च, तालीम ऐं सिहत जे खेतरनि में अॻिते अॻिते वधी रहियो आहे। पूने माँ हफ़्तेवार, ॿी हफ़्ती, माहवार, ॿिमाही, टिमाही, सालियानी ऐं मयादी अख़बारुनि ऐं रिसालनि पत्रकारनि जे खेतरनि में शुमार हासिल कयो आहे। सभ खां पहिरियाँ माहवार सिंधी पत्रिका हीर हिकु इदारे में चङो नालो कढियो। अध्यापक ऐं पत्रकार सदा हयात भाऊ अजीत किशोर जे संपादन में हीर केतिरनि ई पुराणनि नवनि रचनाकारनि खे जोॻी जाइ ॾेई न सिर्फ़ संदन हिमत अफ़ज़ाई कई, पर केतिरनि खे लिखण लाइ हिमथायो। अॼु जो मक़बूल ग़ज़लूक शाइर ऐं कहाणीकार श्री गोप आसूदोमल दरियाणी कमल, जंहिंखे मरकज़ी साहित्य अकेडमी पारां ऐं ॿिया केतिरा ई इनाम इकराम अता हासिल थिया, से हीर जी पैदाइश आहे। अॼु बि साहिब हिंद सिंध में हाकारो आहे। हीर ॿियनि जिन रचनाकारनि खे जनम ॾिनो, तिन में प्रिंसिपल बलदेव बुधराणी, दीप, श्रीमती इंदिरा बलदेव शबनम पूने जी अदीबनि में उभिरियल नाला आहिनि। साॻीअ तरह श्रीमती इंदिरा शहदादपुरी इंदू शबनम अॼु हिंद सिंध जे सुञातल नालो आहे। ॿिया नाला आहिनि सदा हयात कविता नीरजा, संगीता संगताणी, रेवाचंद नेभवाणी, श्रीचंद संगदिल, तोलाराम रहेजा लाली, संतदास कृष्णाणी संतल, नथुर रामचंदाणी, किशनचंद वसवाणी वग़ैरह। ही बंदो गोवर्धन शर्मा घायल बि सन उणिवीह सौ उणहतरि में पूने में अचण खां हीर सां जुड़ी वियो। केतिरा ई साल हीर जो शाइरी विभाग हिन संभालियो। हिते हिकु ॻाल्हि चवणु चवंदुसि त भाई अजीत किशोर जो बनारस खां पूने में अची हिन खेत्र में धाको ॼमायो, संदसि लिखियल केतिरा ई संदाकी लेख वक़्ताइती चिताईंदड़ तंज़ मज़ाहिया सां भरियल जंहिं पाठकनि जो ध्यानु छिकाईंदा आहिनि। भाउ अजीत किशोर केतिरा ई अदबी किताब छापिया हुआ। सन उणिवीह सौ एकहतरि में पूने में थियल राष्ट्रीय स्तर ते जो पहिरियों सिंधी सेमिनार असांजा मायनाज़ शाइर सिंध जा कवि किशनचंद बेवस साहब जे पढ़ियल सभु पेपर्स बेवस हिकु अभ्यास उणानवे जा छापे पधरा कए पंहिंजा संपादक हुआ प्रोफ़ेसर प्रीतम वरियाणी, श्री गोवर्धन शर्मा घायल ऐं दादा मोहन लाल शहाणी। प्रोफ़ेसर राम पंजवाणी हिन पुस्तक जो मुलाइतो मुहाॻ लिखियो हो। कवि बेवस जे रिसर्च कंदड़नि केतिरनि ई सॼणनि खे हिन किताब जा फ़ैज़ रसिया।
माली मुश्किलातुनि सबबु ॿिनि ॾहाकनि बाद हीर बंदि थी। तंहिंखां पोइ अजीत किशोर हफ़्तेवार समाचार पत्र हलचल सिंधी भाषा जे ॿिन्ही लिपियुनि में शुरू कयो। इहो बि हिकु ॾहाके खां मथे हलियो। पूने माँ बि अदबी माहवार पत्रिका नरगिस बि अदीबनि ऐं पाठकनि में बेहद प्यारी हुई। देश जी कुंज कुड़छ माँ कुंड कुड़छ माँ नाकशक ऐं नवनि रचनाकारुनि जूं रचनाऊं श्री तेज गोपालदास परियाणीअ जीअ ते क़ाबिल संपादन ऐं हिन पत्रिका माँ जाइ हासिल करण लाइ चङो वक़्तु ताईं मुंतज़िर हूंदियूं हुयूं। भाउ तेज पारवाणी कुझु अदबी किताबनि जी ज़ाहिर कया हुआ। श्रीमती इंदिरा पूनावाला शबनम जो शाइरी मज़मूओ शबनमी कतरा चङो लोकप्रिय थियो। कुझु ॾहाकनि खां पोइ नरगस बंदि थी बाद तेज पारवाणीअ हफ़्तेवार झंकार समाचार पत्रिका शुरू कई जा तोड़ ताईं हलाईंदो रहियो। पूने खां माहवार कोयल पत्रिका सदा हयात श्री रेवाचंद नेभवाणीअ शुरू कई। किन सबबनि करे घणो अरिसो हली न सघी। पूने माँ बाबा जॉन चौक भरिसां मीनू प्रिंटिंग प्रेस जो मालिक स्वर्गीय टीकमदास सबनाणीअ हफ़्तेवार सिंधी न्यूज़ शुरू कई। कुझु सालनि बाद अॻियाँ वधी न सघी। स्वर्गीय लेखराज कृष्णाणी हफ़्तेवार फकड़ फाड़ अख़बार शुरू कई। रोचक ख़बरूं हुअण सबबु रवाजी माण्हू बि इंतज़ार कंदा हुआ। मथे जी ज़िक्र कयो हो त पुण्य नगरी दादल शाह नूरी ऐं दादा जशन वासवाणी जी अंजलिअ जी रहबरीअ में सिंधी भाषा, साहित्य, संस्कृति जे प्रचार में फैलाव जीअं त तीअं वधंदो ई रहियो। सिंधी, हिंदी, अंग्रेज़ी, मराठी ॿियनि ॿोलियुनि बि ॿिन्ही महान हस्तियुनि सां सवे किताब उन्हनि जूं लखें कापियूं देश विदेश में पाण मुंहुं मोके चुकियूं आहिनि। अॼु मिशन पारां श्याम, संत माला, संत साहित्य बेहद लोकप्रिय आहिनि। घणा पाठक उन्हनि पत्रिकारुनि जा बेसब्री सां इंतज़ार कंदा आहिनि। नालेरे अदीब श्रीचंद संगदिल हिकु माहवार पत्रिका कुर्बदार सिंधी शुरू कई, जंहिंमें साहित्यिक रचनाउनि सां गॾु कुझु समाचार पिणु ॾींदा हुआ। चङा साल हली नेठि थकिजी पई। सिंधियत जो शैदाई संगदिल मेला मचाइण में माहिर आहे। संपादक वीचार दाद क़ाबिल लिखंदो रहिया। पूने जे मक़बूल विद्वान पंडित किशनचंद टोपणलाल जेटले साहिब सिंधी सूंहुं नाले सां टिमाही पत्रिका शुरू कई। हिन पत्रिका में सिंधी भाषा, सिंधी जी असलोकी लिपि ऐं देवनागरी वर्णमाला बाबति उम्दा वीचार लेखक संपादक दादा सदा हयात जेटले साहिब सुहिणे नमूने पेश कंदा रहिया। दादा मोहनलाल शहाणी ऐं डॉक्टर मुरलीचंद कृष्णचंद जेटले जे दाद क़ाबिल सहयोग सां सिंधी सूंहुं केतिरा ई साल सिंधियुनि जी सूंहप कंदो रहियो। संपादक जेके नासाज़ सिहत सबबु हीअ पत्रिका पिणु बंदि थी वई। फुलवाड़ी यादगार पर्चो आहे।
पूने जो पुराणो सिंधी पत्रकार सदा हयात श्री भेरूमल ईश्वरदास जगतियाणी स्वतंत्रता नाले सिंधी पत्रिका सालनि जा साल सुठे नमूने हलाई। पाण आज़ादी आज़ादीअ जी तहरीक में भाॻु वरितो, इन करे हिन जी देश जी आज़ादीअ बाबति ॼाण ॾींदड़ सुठा लेख, अदबी रचनाऊं समाचार स्वतंत्रता में छपिजंदा रहिया। हिन पत्रिका जा केतिरा ई पर्चा सांढे रखण जहिड़ा निकिता। श्री भेरूमल हिंदुस्तान में हिंदवासीअ जो सालनि जा साल एवज़ी थी सुठो कमु कंदो रहियो। माली मुश्किलातुनि सबबु ॿ भेरा शुरू करे बि पत्रिका बंदि थी वई। माठाईअ वारे माहौल में हिन वक़्तु बि पूने मां ॿी ॿी हफ़्ती सिंधूअ जी पुकार विनोद नूतनदास रोहाणी सन ॿ हज़ार अठ खां हलाई रहियो आहे। हिन पत्रिका जा ख़ासि पर्चा जीअं त ॾियारी पर्चो, होली पर्चो, चेटीचंड पर्चो, दादा जशन वासवाणी जनम ॾींहुं पर्चो केतिरा ई पाठक सांढे रखंदा आहिनि। बक़ौल साहित्यकार साहित्यकार श्री मायाराम कुकरेजा दर्द चंद अख़बार नवीस अख़बार नवीसी जी मज़कूर जवाबदारी क़दुरु ऐं क़ीमत सुञाणंदे पंहिंजा फ़र्ज़ निभाईंदा आहिनि। अहिड़ा अख़बार नवीस बिना कंहिंजे डप डाक जे बेबाकीअ सां क़लम हलाईंदा रहनि। पंहिंजाइप में धारियाइप खे पंहिंजनि पेश कयल वीचारनि जाइ कोन ॾियनि। हिंदवासी अरिड़हं चारि ॿ हज़ार ॾह। सी एच डी दिल्लीअ पारां चोवीह पंजीह अगस्त सन उणिवीह सौ नवे में दिल्लीअ में नेशनल सेमिनार सिंधीअ जी अख़बार नवीसीअ जा हिकु सौ पंजवीह साल विषय ते मुनक़िद कयो वियो। हिन सेमिनार में अनेक सिंधी आलिम, अदीब ऐं पत्रकार शरीक थिया। हीउ बंदो बि दुबईअ मां सेमिनार में वीचार ज़ाहिर करण लाइ नींद ते आयल हो। हिन सेमिनार जो मुहूर्त देश जे मान वारे नेता असांजे दादा लाल कृष्ण आडवाणी कयो हो। श्री हीरो ठकुर हिन सेमिनार जो डायरेक्टर हुआ। हिन जी सदांक में सेमिनार में पेश कयल मयारी मकाला, आला वीचार सिंधी अख़बार नवीसी नाले किताब में सिंधी टाइम्स हफ़्तेवार पारां डॉक्टर नारायण भारतीय सन उणिवीह सौ टियानवे में ज़ाहिर कया। हीउ किताब हिकु दस्तावेज़ जे रूप में शुमारबो। मकालो वधी न वञे इन डप खां चाहींदे बि वधीक लिखणु वाजिब नथो सम्झां। भाउ ज्ञानचंद लालवाणीअ खे अहिड़े उमेदे वीचार खे अमली जामो पहिराइण लाइ मणे मुबारकूं भेट करियाँ थो। रिथियल सेमिनार जो सफलता लाइ दुआऊं आहिनि। भा तव्हांजो गोवर्धन शर्मा घायल पूनो। महिरबानी।
सभिनी भाउरनि खे जय झूलेलाल। मां डाॅक्टर गोविन्द कोॾवाणी महाराष्ट्र मां तव्हां सभिनी लाइ शुभकामनाऊं आंदियूं आहिनि। वेंदल ॿिनि ॾींहंनि में कल्ह ऐं अॼु में जेको हे सेमिनार थी रहियो आहे सिंधी भाषा, सिंधी ॿोली, सिंधी साहित्य जे वाधारे लाइ, हिन में पंहिंजे समाज जे जेके नामचीन अख़बार नवीस आहिनि, इन्हनि पंहिंजा वीचार, पंहिंजो अनुभव जेको शेयर कयो आहे, निश्चित रूप सां हे मील जो पत्थर साबित थींदो। इहो पत्थर अॻिते वधण जी सिंधी समाज खे, साहित्य खे प्रेरणा ॾींदो, इहो मूंखे पको भरोसो आहे। मित्रों, पूने शहर जे रहंदड़ श्री गोवर्धन शर्मा घायल जेको पेपर प्रस्तुत कयो आहे, जंहिंखे दादा ईश्वरदास झामनाणीअ पंहिंजी वाणीअ सां उच्चारित हिते कयो आहे, काफ़ी बहितरीन हुननि जे अनुभव जो हिकिड़ो नमूनो आहे, जेको हुननि पंहिंजो अनुभव असां सां विरायो। निश्चित रूप सां असां हिन मंच जे ज़रिए उन्हनि खे धन्यवाद ज्ञापित कयूं था ऐं उन्हनि जे अनुभव जो, उन्हनि जे वीचारनि जो निश्चित रूप सां हे मंच फ़ाइदो खणंदो, इन मूंखे भरोसो आहे। ॿी हिकिड़ी ॻाल्हि मां ज़रूरु चवणु चाहींदुसि की वेंदल ॿिनि ॾींहंनि में जेका शइ मां हिते ॾिठी, सिंधी भाषा, सिंधी ॿोली ऐं सिंधी साहित्य जे वाधारे में न सिर्फ़ अख़बार, न सिर्फ़ पत्रकार, न सिर्फ़ साहित्यकारनि जो योगदान आहे, बल्कि उन सभिनी मोतियुनि खे हिकु मंच ॾियणु, हिकु धाॻे में पिरोइण, जहिड़ी तरह मोती अलॻि अलॻि हूंदा आहिनि, पर जेसि ताणी हुनखे हिकु धाॻो न मिले, माला न ठही सघंदी आहे, त अहिड़े सभिनी अख़बार नवीसनि खे, साहित्यकारनि खे, ज्ञानवान ऐं ऊर्जावान माण्हुनि खे हिकु जॻह ते आणण जो जेको मंच असांजे भाउ ज्ञानचंद लालवाणी ॾिनो आहे, उनखे असां लख शुक्राना कयूं था ऐं उनजो धन्यवाद अदा कयूं था। धन्यवाद।
जगदीश भाई।
हिन हाल में मौजूदु सभई मान वारनि खे माँ नमस्कार थो कयां। पेशे सां माँ अॼु वकील आहियाँ। इन खां पहिरियों माँ लॻभॻि सोरहं साल पत्रकार रहियमि ऐं पंहिंजे पत्रकारिता जे दौर जा कुझु अनुभव माँ तव्हां सां गॾु शेयर कंदुमि। ऐं कुझु चवण खां पहिरियों ॿ टे ॻाल्हियूं माँ तव्हांजे साम्हूं इहा ॻाल्हि रखणु वधीक ज़रूरी थो सम्झां की ॿिनि ॾींहंनि खां माँ हिन सेमिनार खे जेको इंटरस्ट पंहिंजी रुचि वठी करे जॉइन कयो, कुझु सिखण जे दृष्टिकोण सां। नज़रियो मुंहिंजो इहो हुयो की Sindhi Bhasha Je Vikas Me Akhbaroon ऐं पत्रकारनि जो कहिड़ो योगदान आहे। निश्चित तौर ते माँ चई थो सघां की जंहिं कम्युनिटी खे माँ बिलोंग कंदो आहियाँ सिंधीयत जा, पत्रकारनि जी भीड़ बि जाम आहे, त अख़बारनि जी बि संख्या घटि न आहे। ऐं इहा जानकारी अॼु मुंहिंजी उमिरि पंजाह साल आहे, पंजाह साल खे पहिरियों खां जी जानकारी जहिड़े हिसाब सां मूंखे ॼाणप में आई, त प्रश्न मुंहिंजे नज़र में, मुंहिंजे अंदरि में इहो पहिरियों उथियो कि जेतिरी बि पत्रकारिता या जेतिरा बि अख़बार सिंधियत जे नज़रिए सां निकिरंदा आहिनि, त उहे छा सिंधी भाषा लाइ निकिरंदा आहिनि या जेके बि अख़बार या पत्रिकाऊं कढंदा आहिनि उहे पंहिंजे वीचार सां सिंधी कम्युनिटी खे ॼाणप ॾियण जी कोशिशि कंदा आहिनि। जेतिरो मुंहिंजो पंहिंजो व्यक्तिगत अनुभव आहे, नाइंटी नाइन में माँ पंहिंजी पत्रकारिता छॾी हुई ऐं हिकु हादसे खां पोइ छॾामजी उहा। पत्रकारिता जे दौर में, पत्रकार जे अनुभव में माँ अयोध्या कांड जी रिपोर्टिंग कई आहे, विधान सभा जी रिपोर्टिंग कई आहे, लोक सभा जी रिपोर्टिंग कई आहे। ऐं सभिनी खां वॾी ॻाल्हि कि तव्हांखे हिकु ॼाणप ॾियांव कि भले अॼु असांजे सरहदनि ते कोई युद्ध अभ्यास न थींदो आहे, पर मिलिट्री जेकी आहे भारतीय सेना, उहा पंहिंजी युद्ध अभ्यास जी जेकी श्रृंखला आहे उहा जारी रखंदी आहे ऐं उन युद्ध अभ्यास जी श्रृंखला जेकी थींदी आहे उन्हनि जी, उते पत्रकारनि खे घुराईंदा आहिनि। उहा रिपोर्टिंग असांजे लाइ सभिनी खां वॾी चैलेंजिंग थींदी आहे। उहा रिपोर्टिंग करण जो बि अनुभव मूंखे मिलियो आहे ऐं उन जी रिपोर्टिंग जॾहिं असां कंदा आहियूं त उते असांजे मथां हिकु पाबंदी रहंदी आहे कि असां उन खे इहो ज़ाहिर न कयूं कि असां किथे आहियूं। सपोज़ अगरि आर्मी जी काई युद्ध अभ्यास थो हले त पश्चिम क्षेत्र में, त असांजी रिपोर्टिंग जी जेकी लाइन ईंदी आहे कि पश्चिम दिशा में एक स्थान से, त उहो अनुभव बि आहे। जेतिरी बि सिंधी पत्रकारिता या सिंधी अख़बार ॾिठा आहिनि, एतिरो महसूसु कयो आहे कि माण्हुनि जो जेको, अगरि माँ हुनखे ॿिए भाषा में चवां कि मूंखे सिंधी अख़बार पढ़िणो आहे त माँ छो पढ़ां, सिर्फ़ सिंधी न, ॿाहिरि बि जेके ॿिया अख़बार पढ़ंदा आहियूं कि माँ सिंधी अख़बार या ॿियो अख़बार छो पढ़ां, अहिड़ो कहिड़ो मुंहिंजे लाइ लाभदायक आहे या फ़ाइदेमंद आहे या जंहिंसां मुंहिंजो पंहिंजो ज्ञान वर्धन थो थिए। उहो सभु हिन जे अॼु जे दौर में ॾाढो घटि ॾिसण में थो अचे पियो। मूंखे यादि आहे भोपाल जे एयरपोर्ट ते मुंहिंजी ड्यूटी लॻी हुई कि माँ तारिक अनवर कांग्रेस जो नेता हुयो कि उनजो इंटरव्यू वठी करे अचां, अख़बार में ॾियणो हुयो।
उहा इंटरव्यू त वरितो, जेॾी महिल एयरपोर्ट खां पोइ पंहिंजे दफ़्तर ताईं वियुमि त इन विच जेकी घटना थी हुई, उहो इंटरव्यू त पोइ छपिजो कान, लेकिन उहा घटना जेॾी महिल छपिजी, उन घटना जे रिपोर्टिंग जे लाइ मूंखे अलॻि सां हिकु पुरस्कार मिलियो हुयो ऐं उहो मुंहिंजे प्रमोशन जो कारण बि ठहियो हुयो। ऐं उन घटना जी हैंड राइटिंग हेडिंग जेकी हुई शीर्षक, उहा शीर्षक हुयो और मौत उसे छूकर निकल गई। सामान्य घटना हुई, सिर्फ़ प्रेजेंट करण जो तरीक़ो हुयो, सामान्य घटना। घटना सामान्य छा हुई? गर्मी जो ॾींहुं हुयो, मईअ जो दौर, ज़मीन तपंदी आहे, सभिनी खे ख़बर आहे। एयरपोर्ट खां जेॾी महिल माँ लंघियुमि, सिंगार चोली जे पासे में लेफ़्ट साइड पासे कंस्ट्रक्शन जो कमु पियो हले, साइड ते मज़दूर कमु कंदा आहिनि, ज़ाइफ़ा बि कमु कंदी आहिनि, कुझु ज़ाइफ़ा तव्हां अहिड़ी बि ॾिठी हूंदी की पंहिंजे ॿार खे वठी करे बि कमु कंदी आहिनि। ऐं उन गर्मी जे दौर में उन हिकु कमु कंदड़ ज़ाइफ़ा जो ॿार अलाए कीअं निकिरी करे सड़क ते अची वियो हुयो ऐं मूंखां अॻियाँ ट्रक पियो वञे। तव्हां थोरो पाण में महसूसु कयो, उहो ॿार लंघंदो लंघंदो रोड ते अची वियो ऐं उहो ट्रक ब्रेक लॻाए त फासे, न लॻाए त फासे, ऐं उहो ट्रक उन ॿार जे मथां लंघी करे निकिरी वियो। ऐं होॾां हुन जी माउ ॾिसी करे घॿराए भॼी पकड़ण लाइ, चिलाईंदी, रस्ते ते पेर पत्थर ऐं पेर पत्थर सां टकराए उल्टी किरी, मथो फाटियसि। उन खां पोइ वरी उथी, वरी रोड ताईं पहुती ऐं ॿार खे खई गले सां छातीअ सां लॻाए करे जहिड़े हिसाब सां खणी करे रोई करे पासे में वई। उहा सॼी ख़बर जो प्रेजेंटेशन हुयो और मौत उसे छूकर चली गई। इहो इनोवेशन हुयो, क्रिएशन हुयो, घटना जो रूपांतरण हुयो। त अॼु मूंखे उहा पत्रकारिता में अहिड़ी शइ घटि ॾिसण में थी अचे पई। कल्ह माँ झामनानी साहिब ऐं ॿिनि टिनि ॼणनि सां गॾु बीठो हुअमि, ॻाल्हायां पियो। हिकु नंढे किस्से ते अची माँ पंहिंजी ॻाल्हि ख़तमु कंदुमि। इशारो आहे की टाइम थी चुको आहे, छह थी विया आहिनि, नाटक शुरू करिणो आहे। अगरि मंच जी इजाज़त हूंदी त उहा ॻाल्हि माँ तव्हां सां शेयर कंदुमि, शायदि मुंहिंजी भावना खे तव्हां सम्झी सघंदव। हालांकि उद्देश्य एतिरो आहे की असांजे पत्रकारिता में कमियूं भले ई जाम हुजनि, पर जज़्बा अॼु बि क़ाइमु आहिनि ऐं उहे कमु करण लाइ थोरो सो उन्हनि खे गाइड, ट्रेनिंग ऐं सहयोग जी आवश्यकता आहे। ऐं सहयोग लाइ असां सभिनी खे ई अचिणो पवंदो अॻिते।
क़िसो कुझु ईअं आहे, तव्हां कहाणी ॿुधी हूंदी नंढपण में बि या कॾहिं न कॾहिं हिकु बंदर जी कहाणी की बंदर नकलची थींदा आहिनि। टोपी विकिणण वारो हिकु व्यापारी टोपी विकिणण लाइ निकितो ॿिए शहर लाइ, त रस्ते ते थोरो सो गर्मी ऐं थकावट जे करे हिकु वण जे हेठां अची वेही रहियो। मथे वण ते चङा बंदर हुया ऐं निंड अची वई उन खे। बंदर आया, उन जी टोपी खणी विया। त उन खे इहा ख़बर हुई की बंदर नकलची थींदा आहिनि, त हिकु टोपी जेकी उन वटि हुई उहा उन पाती, त बंदरनि बि उहा टोपी पंहिंजे मथां पाती ऐं पंहिंजी टोपी लाहे करे फिटी कयईं, त बंदरनि बि उहा टोपी लाहे करे फिटी कयईं, त उहो व्यापारी पंहिंजी सभई टोपियूं खणी करे हली वियो। इहा कहाणी शायदि तव्हां ॿुधी बि हूंदी, पर इहा कहाणी हिते ख़तमु न थी अथव। इहा कहाणी हाणे अॻिते वधी वई अथव। उहा वधी कीअं आहे? को व्यापारी गुज़ारे वियो, उहो बंदर बि गुज़ारे वियो, उन व्यापारी जो ॿार अची वियो। असां सभिनी में इहो आहे की व्यापारी पंहिंजे पुट खे पंहिंजो व्यापार विरासत में ॾींदो आहे। जे ॿार अगरि बुद्धिमान हूंदो त उन व्यापार खे अॻिते वधाईंदो, ॿार अगरि बुद्धिमान न हूंदो त जेको पिता साहिब सम्झाए वियो उन खे ई संभाले हलंदो। त उन खे पिता साहिब इहो शिक्षा ॾेई वियो हो की बंदर नकलची थींदा आहिनि, जे टोपी विकिणण वञे त अगरि कॾहिं अहिड़ी मुसीबत अचे त इहा नकल कजांइ त बंदर टोपी फिटी कंदा। त उन वण जे पासे में वापसि उन ई वण ते उहो हुनजो पुट व्यापारी जो पहुतो, आराम पियो करे, बंदर उते हुया, टोपी खणी विया। त उन खे पंहिंजे पिता जी कहाणी यादि अची वई की बंदर नकलची थींदा आहिनि, त पंहिंजी टोपी जेका फिटी कयईं, त हुन सोचयईं की बंदर पंहिंजी टोपी फिटी कंदा, पर हिन दफ़े बंदरनि जेकी आहे टोपी न फिटी कई। छाकाणि त बंदर बदलिजी विया हा, उहो इंसान जो पुट न बदलिजी। असां अॼु बि पुराणी ॻाल्हियुनि खे चिंबड़े वेठा आहियूं, उन्हनि खे पकड़े वेठा आहियूं। असां अॼु बि इहो ई सम्झी वेठा आहियूं की जेको पुराणो इतिहास आहे उहो ई शायदि आख़िरी आहे, या पुराणा जेतिरा बि रेफरेंसेस आहिनि उहो ई सभु आख़िरी आहे, कुझु नओं कान्हे को। त चवण जो मतिलबु इहो आहे की कुझु न कुझु नओं प्रयोग अगरि थींदो रहे पंहिंजी विवेक सां, पंहिंजे वीचार सां, ॿियनि खे फॉलो करण जी बजाए पाण छा आहियूं, पंहिंजो एवोल्यूशन करे, पंहिंजो मूल्यांकन करे ऐं पंहिंजे दिमाग़ सां, पंहिंजे अनुभव सां कुझु नई शइ खे अगरि अॻिते वधायूं। निश्चित तौर सां माँ चई थो सघां की जेतिरा बि अख़बार निकिरंदा आहिनि उहो कोई व्यापारी वर्ग न थींदो आहे, अख़बार नवीस कोई व्यापारी न थींदो आहे, अख़बार नवीस हिकु बुद्धिजीवी थींदो आहे।
उहो कॾहिं बि उन मां व्यापार करण जी कोशिशि न कंदो आहे। पर इहो बि सत्य आहे की कोई बि अख़बार जेको बि कढंदो आहे या उनजो मालिक आहे उहो अख़बार नवीसी न कंदो आहे, उन सां गॾु जेके जुड़ियल हूंदा आहिनि उहे नवीसी कंदा आहिनि, उहो त व्यापार कंदा आहिनि। त उन्हनि खे एतिरा अवसर मिलण लाइ जेके बि असांजा अख़बार नवीस आहिनि, जेतिरा बि पत्रकार आहिनि, उहे अगरि पंहिंजे विवेक जो इस्तेमालु करनि त शायदि मां सम्झां थो हिकु क्रांति बि अची थी सघे पई। अॼु वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाए करे असां संसाधन एतिरा अप्रोच करे था सघूं पिया की असांजे अख़बार जे दौर खे थोरो सो असां विकसित करे अञा सिंधियत जे लाइ वधीक पॉज़िटिव नज़रिए सां कमु करे था सघूं पिया। ॻाल्हियूं त जाम आहिनि चवण लाइ, मां एतिरी ई ॻाल्हि चई करे।